साथियों आज मैं आपके लेके आया हूँ तुरूप काई का जीहां दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे उन चार कारों की जो वास्तम है कीमत उनकी 7 लाग से कम है लेकिन दिखने में या फिर कहें उनकी फीचर्स की बात करें तो वो ऐसा लगता है जैसे 10 से 12 साथियों मैं जिन कारों की बात कर रहा हूँ वो दरसल है सब फॉर्मिटर कॉम्पेक्ट एश्वी की गाड़िया यानि एश यूवी की तरह दिखने वाली वो गाड़िया जो 7 लाग से कम में आ रही है लोग उन्हें पसंद भी खूब कर रहे हैं पर आप अभी चुनाव नहीं कर पा रहे हैं कि वैसे आपको कौन सी गाड़ी खरीद नहीं आप किसी हेज़ए की तरफ जा रहे हैं या फिर कहें कि एरी गेरी नद्दू खेरी कार खरीद रहे हैं उससे अच्छा है कि इस वीडियो को देखिए और एक सांधार सब फॉर्मिटर कॉम्पेक्ट एश भी खरीदने का बिचार कर रहे हैं तो मैं आपको सजेश्ट करूँगा आप रेनो की काईगर खरीदे रेनो की काईगर आप जानते हैं हलांकि इसके बेश मोडल कीमत केवल पांच लाग पैंतालिश जार रुप हैं लेकिन यहां हम जो बात कर रहे हैं वो साथ लाग से कम आपको रेनो काईगर के आठ तरह के वेरिंट साथ लाग से कम मिल जाएं है ना कमाल की बात यहां चाहिए तो आप और एक्ष ए खरीदें और एक्ष एल खरीदें या फिर आरेक्ष टी खरीदें अलांकि साथ लाग से कम कीमत के यह सभी वेरिंट नोन डर्बो है यानिकि इसमें आपको मिलेगा 1.0 लीटर का नेचुरली एस्परेटेड इंजन जो की देगा 71 टू 72 भी का पावर हो सकते हैं कि वो मानें कि यह अंडर पावर है या की पावर कम लेकिन आप एक नो करी पैसा आदमी है या फिर कहें कि आप एक फैमिली के लिए कार खरीदना चाह र हो सकता है कि आपको लगे की छी यह तो अंडर पावर है लेकिन 71 भी इसपी के साथ मैं इसे कहूंगा आप यदि 7 लाग तक खर्च करने के लिए त्यार है तो आप रेनो काईगर का RX-T वेरेंट खरीद लीजिए उसमें आपको RX-T डूल टॉंड के साथ मिल जाएगा 7 अब आपको लगता कि शीट को फोड़ा सा नीचे करें ताकि उपर सर न साथ कर सकते हैं इतना ही इसमें आपको डेस पोड़ है वो डिूल टॉन मिलेगा Keyless Anti और Engine Start Stock का बटन भी इस गाड़ी में यानि रेनो की जो काईगर है Rx2-Dueton के साथ आने वाली उसमें मिल जाते हैं साथ ही इसमें आपको सबी विंडोज पावर्ड मिलेंगे यानि कि रियर और फ्रंट के विंडो है वो पावर विंडोज मिलेंगे तो कुल मिलाके आपको चक्रा गुमना नहीं पड़ेगा सब कुछ सांदार होगा और सात लाग में इसके अलावा भी तेरों फीचर्स जो है वो इस गाड़ी में मिलेगे तो ये रेनो काईगर आप ले लिए लेकिन आपको लगता है कि नहीं नहीं आपको बता दें वेन्यू का बेस्ट मोडल 6.92 लेक्स में मिल जाता है यहीं सात लाग से कम कीमत मिलड़ा है इसका जो एंजन है वह 1.2 लिटर का पेट्रोल एंजन है यानि की 82 बेस्प का पावर जनरेट करता है इसमें भी काफी सांदार फीचर्स है आलांकि आपको बता दें कि फीचर्स के मामले में वेन्यू बहुत तगड़ी गाड़ी है लेकिन यह क्योंकि हम बेस्ट मोडल की बात करने हैं तो इसमें आपको 15 इंच के श्टील भी मिलेंगे साथ ही रियर पार्किंग सेंसर ड्यू गुमा के उपर नीचे करना पड़ेगा और डे नाइट आई आर्वियम की बात करें तो वह आपको इसमें मिल जाए कुल मिलाके फीचर्स ज्यादा सांदार नहीं है लेकिन ब्रांड शांदार है वेन्यूस का नाम है और हुंडे की कार है तो निश्टी तोर से लोग इसे पसंद करता है और हर मईने 10,000 से ज्यादा गाडी ये भिगती है तो कुल मिलाके यदि आप काईजर नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप हुंडे की तरफ जा सकते हैं यदि आपको एक ज्यादा फीचर वाली कार चाहिए तो आप 1.0 लिट्र के साथ काईजर खरीद लीज़ जो किया की देकर है ये है SONAT सब प्रमिट कॉंपेक्ट एशवी की SONAT जब पहले वेनियु जो बजार में थी तुह वह सब सस्ती सी अपने सेग्मेंट की सोनेट के आने के बाद वेन्य महेंगी और सोनेट उससे भी सस्ती मिलने शुरूगी बेश मोडल इसका अभी 6.79 लैक्स मिल रहा है लेकिन साथ ही आपको बता दें कि किया की सोनेट इंजन और फीचर्स दोनों ही मामलों में इन दोनों ही गाड़ियों को प्रोल इंजन जो 82 PHP का पावर देगा अब इस इंजन के बारे में ज्यादा बात नहीं करें क्योंकि वेन्यू वाला इंजन ही है यह आप समझ सकते हैं फीचर्स कौन से मिलेंगे तो डेरों इसमें फीचर्स मिलेंगा आपको बेश मोडल होते वे इसमें अलांकि कुछ कंप आगे अपना साथी बैटा है वह अपना फॉन चार्ज कर सकते हैं फीचे जो इसमें पर्विक बाके पावर देखने के उनको एक बार जड़ा निसान का डिलर्शिप है वहां भी घूम के आई है मेगनाइट हो तो उसे देख के आई है जिहां दोस्तों मेगनाइट में भी आपको काफी कुछ सांदार पेकेज मिल रहा है साथ लाग से कम कीमत में सबसे बड़ी बात ये कि हुंड़ी की वेन्यू या किय मेगनाइट के बेर्श मोडल की तरह यहां ऐसा नहीं कि केवल मेश मोडल साथ लाग से कम है निसान मेगनाइट में साथ लाग से कम कीमत में आपको तीम तरह के वेरेंट मिल जाएंगे यानि XE XL और XV आप खरीद रहे हैं तो वो भी मिल जाएगा यानि कि XV प्रीमियम जो उसका टॉप मोडल है उसके अलावा सभी वेरेंट है वो आपको साथ लाग से कम कीमत मिल जाएंगी अलागि एक जो बड़ी बात है वो ये कि ये सभी वेरेंट काईगर की तरही इसमें भी नौन टर्गो एंजन के साथ आएंगे अब नौन टर्गो एंजन के साथ आएंगे तो आप जानते हैं काईगर और मेगनाइट में दोनों में एक ही एंजन यूज़ वाया तो 1.0 लिट रियर पावर विंडो मिल जाते हैं यानि की फ्रंट और रियर दोनों जैसा कि आपको सोनेट में मिल दा है या फिर काईगर मिल दा है वैसा ही आपको मेगनाइट में भी रियर और फ्रंट दोनों में पावर विंडो मिल जाता है ओटो क्लाइमेट कंट्रोल वोइस कंट्रो rear reading lamps भी आपको मिल जाते हैं यानि कि ऊपर छट की जो light होती है कुछ गारियों में base model बगेरा में scale 1 होती है आगे की तरफ लेकिन यहां आपको आगे और पीछे दोनों तरफ rear reading lamp मिल जाते हैं साथ ही इसकी steering है वो multi functional है यानि काफी कुछ मज़ा आने वाला आपको smart access card entry के साथ आपको engine start stop button भी इस गारी में मिल जाता है निसान की magnet XV में मिल जाता है इतना ही निसाथ है इसमें भी आपको height adjustable driver sheet मिल जाती है यानि कि वो ही features जो काईगर मिल रहा है और dual tone dashboard इसमें मिलना ही मिलना कुल गला के हम यह कह सकते है कि एक सांदार package है निसान की magnet निसाथियों ये चार कारे हैं इन चारों कारों के सामने जो सबसे बड़ी समशारी है वो है इनका waiting grid आप काईगर खरीद रहे हैं तो भी आपको 5-6 मैने तक इंचार अभी लगबग चलदा है आप magnet खरीद रहे हैं तो आपको लगबग 8-10 मैने तक इंचार करना पड़ेगा किया की sonate खरीद रहे हैं तो आपको 5-6 मैने तक इंचार करना पड़ेगा लेकिन हंड़ी की venue बर इस मामले में थोड़ा खुस्मिक किसमत है यदि आपने हंड़े की venue पसंद की है तो वो आपको कुछ कम समय में मिल जाएगी केरसाथियों वेटिंग पिर्ट की छोड़े यहां आपको बताते हैं कि यह जो 7 लाग से कम कीमत की हमने बात की यह है एक्स औरों प्राइज नहीं दिली के नुशा है वो लूटेंगे यदि हम थोड़े बहुत भोले बनके रहेंगी तो यदि हम थोड़े बहुत चतुर रहेंगी तो साथियों इन चारों में से आपको कौन सी गाड़ी पसंद आई जाते जाते एक कमेंट लिग के जाएगा ज़्यादा समय नहीं लगेगा पर मुझे लगेगा कि आपने इस वीडियो को देखा है और मैं चारता हूँ कि इस वीडियो पर कम से कम तीन सो कमेंट आने चाहिए और अन्त में साथियों यदि आप मेरे रेगूलर व्यूवर है तो मैं आपसे आज एक निवेदन करूँगा खेर हो सकता है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सकता कि अलग पर 95% लोग तो वो है जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यदि मैं पूरे एनालेसिस डाटा का करूँ तो आप समझ पाएंगे लेकिन आप तो समझ ही रहें तो यदि आप रोज वीडियो देखते ही हैं तो साथियों बले ही आप बेल आइक न दबाए लेकिन एक बार सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब जो संक्या है उसे 10,000 तक पहुंचने में अमारा सयोग करें और वीडियो के अंतिम भाग में साथियों मैं आपसे निवेदन करूंगा कि कोरोना चल रहा है इसलिए आप अपने और अपने परिवार की सेप्टी का विशे इस्तियान रखें जाग रुक रहे समाज को जाग रुक करें माश्क बगर्या का यूज करें जो भी चीज़े हैं आम बार बार यहां उसका नाम नहीं लेंगे लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि आपका कुसल नेत्रत श्रमता है उससे देश आगे बड़े ऐसी आपको व्यवस्ता करनी है और अंत में आप य करें सोब तैंक यू